नमस्कार, आज मैं एक नई horror story सुनाने जा रहा हूँ। शायद आपको पसंद आए पसंद आए तो लाइक करिएगा, share करिएगा, कमेंट्स भी लिख दे, कमेंट्स बहुत अच्छे अच्छे लिखिएगा जिससे मुझका मेरा मनोबल बढ़े। ठंड बहुत हो रही है, नाक बहती चली जा रही है। अभी अभी मैं गरम गरम समोसा खा के बैठा हूँ, थोड़ी सी गर्मी है तो मैं आपको जो हूँ horror story सुना रहा हूँ। तो ये horror story उस ज़माने की है जबकि मोबाइल फ़ोन तो दूर दूर तक शायद इंडिया में तो किसी ने सुना नहीं था कि ऐसा भी कुछ होता है। और जो है लैंडलाइन जो होता था वो बहुत ही बड़े बड़े आदमियों के यहाँ, मतलब अफसर अफसर के यहाँ होता था या संपन्न व्यक्तियों के यहाँ। आम आदमी तो लैंडलाइन सोच सोच भी नहीं सकता था। वरना बुक कराओ तो कम से कम लग जाता था आठ दस महीना, ऐसा लगता था। और इसीलिए जो है तो मेरे गुरुजी ने जब मैं उनके पास गया तो मेरे तो बहुत सत्ताईस अट्ठाईस गुरु बनाए हैं, बहुत कुछ सीखा लोगों से। तो उन्होंने हमसे कहा कि बेटा आज जो है, उन्होंने बताया श्मशान घाट कि वहाँ पर जो है पहुँचना और वहाँ पर जाके जो है पूजा करनी है। तो क्या कहते हैं, मछली ले लेना भुनी हुई, शराब ले लेना, कुछ नमकीन ले लेना। और वो ऐसा कहते उन्होंने अपनी जेब से रुपए निकाल के दिए। तो मैंने कहा गुरुजी रहने दीजिए मैं दे दूँगा। कह नहीं तुम तो अभी कोई कमाई में करते नहीं हो और बेकार लोग लोगों ने बहुत तंत्र मंत्र के नाम पे तुमको लूटा है, तुम ये ले जाओ और ख़रीद के वहाँ पहुँच जाना टाइम से। और कुछ जो है भुनी मछली ज़्यादा ले लेना, चाहे वो क्या कहते हैं तेल की भुनी हो या कंडे पर रख के भुनी गई हो, कुछ ज़्यादा ही ले लेना क्योंकि हो सकता है रात में भूख वूख लगे। मैंने कहा ठीक है गुरुजी। तो मैं जो हूँ ठीक मतलब ऑफिस ऑफिस करने के बाद ये करीब समझिए सत्तर अस्सी के दशक के बीच में बात है। ऑफिस करने के बाद मैं सीधा वहाँ चला गया। वो रहते थे ताल कटोरा। मैं अपने चौक से मेडिकल कॉलेज से पैदल चलता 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 ताल कटोरा पहुँचा उनके पास। तो पता चला गुरुजी निकल चुके हैं। मैं फिर मतलब किस तरह से हाँफता काँपता, उसमें वो इक्का इक्का खूब चलते थे, इक्का और ये लंबी चोंच वाला जो क्या कहते हैं हाथी वाला टेंपो वो चलता था और कुछ नहीं चलता था। उस पर मैंने कहा फिर मैं पहुँचा फिर अपने चौक में गुल्लाला घाट में।
गुलाला घाट उस समय इतना विकसित नहीं था, बहुत ही जंगल चारों तरफ़ था, खेत खड़े, खेत था, पगली, पतली सी पगडंडी थी, अब तो बहुत अच्छा हो गया। गुलाला घाट चौक के एरिया का एकमात्र शमशान घाट है। तो मैं वहाँ पहुँचा। पहुँचते पहुँचते मुझको करीब साढ़े नौ, दस बज गए थे। अब मैं आसन वासन बिछा के गुरुजी के कथना से सब कुछ करके तैयार के गुरुजी आएँगे और कुछ पूजा करेंगे, हमको भी सिखाएँगे। लेकिन गुरुजी नहीं आए तो नहीं आए। और उस समय मोबाइल फ़ोन का ज़माना तो था नहीं कि मैं मोबाइल से पूछता है, गुरुजी कहाँ पर हो? मैं तो यहाँ पर पूजा में बैठा हूँ, आपका इंतज़ार कर रहा हूँ। आप भैया, अब गुरुजी के पास तो गुरुजी तो हमारे जैसे थे मतलब लोअर मिडिल मिडिल क्लास के। अब भाई जो है, ये सब हो गया। तो करीब ग्यारह बजे के बाद हमने कहा कि गुरुजी आए नहीं क्या? तो मैंने कहा चलो जो भोग प्रसाद लाए हैं वो कम से अर्पित कर दें, गुरुजी जो मंत्र पढ़ा है उनको जो मैं उनका जाप कर लूँ, फिर भोर होते निकलूँगा अपने यहाँ। मैं रहता था बाबूगंज में, भुइयन देवी का मंदिर जो अभी नया बना है उसी के सामने रहता था। तो रात में निकलना तो मुश्किल था। मैं फिर जो हूँ रात में पूरी रात रुकने का मैंने प्रोग्राम बना लिया। जाप करना था, पहले सब कुछ वही किया, चिताओं के फेरे लगाए, जो कुछ गुरुजी ने बताया था चिताओं के फेरे लगाए, उनको शराब और मछली अर्पित की, सभी अतृप्त आत्माओं को बुलाया और सब कुछ किया मैंने और जाप करता रहा। फिर तो भैया जो हुआ उसकी तो मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था। ये काले रंग का सांड खेतों में से शायद किसी ने भगा दिया हो या कोई अतृप्त आत्मा ही हो सांड के रूप में, और दौड़ता हुआ मेरे पास सींग नीचे करके मुझको जैसे मार ही देगा। और पता नहीं क्या हुआ, बजाय मुझको मारने के लिए वो मेरी बाईं तरफ से करके दूसरी तरफ नदी की तरफ निकल गया। गुलाला शमशान घाट के बता दूं कि वहाँ पर गोमती नदी बहती है। तो जब मैं वहाँ मतलब बच गया सांप सांड से, अब मेरी तो हालत ख़राब हो गई कि पहले ही जो है सांड ने मुझको मारने की कोशिश की और जो है उसी समय सांड के दौड़ने से पेड़ पर कौवे जो है ज़ोर ज़ोर से चीखने लगे।
और दूर कहीं जंगल ही जंगल एरिया था, सियार हुआ हुआ करते हुए ऐसे लगा जैसे मेरे पास ही आ गए हों। उल्लू पेड़ पर बोलने लगे, साए साए हवा चलने लगी और जो इतनी ज़ोर से हवा चली कि जो चिताएँ जल रही थी उसमें से राख उड़ उड़ के मेरे पूरे बदन में लगने लगी। उसमें गर्म भी थी, ठंडी राख। और तो और ये माघ का महीना था, अति भयंकर रात, चारों तरफ सन्नाटा। उस समय कोई रुकता नहीं था, एक आध कोई रुकता तो रुकता, तो वो भी नहीं थे, वो तो शराब पी के अपने धुन बैठे होंगे। उस रात के अंधेरे में जिस पेड़ के नीचे मैं बैठा था, पूजा कर रहा था, बहुत बड़ा पेड़ था, और छम से मेरे सामने कोई कूदा तो मैंने देखा कि जो है एक चुड़ैल, चुड़ैल ही कहेंगे क्योंकि आमतौर पर शमशान घाट में लड़कियां तो पेड़ पर चढ़ के मेरे सामने कूदेगी नहीं, लेकिन वो बड़ी भयंकर देखने में थी, युवा ही थी, और उसने अपने हाथ के पंजे मेरे तरफ बढ़ाए, मेरा गला घोटने की कोशिश की और शायद लगा मुझको कह रही है भाग जा यहाँ से, नहीं तो मैं तुझको मार के तेरा कलेजा खा जाऊंगी। गुरुजी ने कहा था ऐसा कभी दिखाई पड़े तो भागना नहीं, नहीं तो मारे जाओगे सही में। उन्होंने जो रक्षा मंत्र का घेरा बताया था वो चारों तरफ मैंने खींच दिया था और रक्षा मंत्र के पास आते आते वो चीख मार के दौड़ी और फिर वो पेड़ पर शायद गायब हो गई, पेड़ पर उड़ के गायब हो गई, ऐसा मुझको लगा। फिर जो आसपास जो है, जो मेडिको लीगल केस या कोई भी होते जिनकी कब्र बन जाती है, पुलिस वाले दफना देते हैं, या जो उनकी मृत्यु अस्वाभाविक रूप से होती है हिंदू रिचुअल के अनुसार, जिनको जो है जलाया नहीं जाता, बच्चे से लेके सर्पदंश वाले, उनकी कब्रें सब बनी थी। अचानक उन कब्रों में से हू हू आवाज़ आई। अब मैंने देखा सारी कब्रें फट गई और उसमें से विचित्र विचित्र, बिल्कुल ऐसे लगा जैसे सब निकल रहे हों। दाढ़ी मूछ वाले भी, बच्चे, बूढ़े भी, स्त्रियां भी, और सब निकल के करते मेरी तरफ दौड़े, लेकिन मैंने जाप नहीं छोड़ा। उसके बाद जो है जो हुआ वो तो और भी भयानक, पता नहीं कहाँ से लकड़बग्घों का झुंड शायद बचे हुए लाश के टुकड़ों को खाने के लिए पहले सियार बोले हुआ हुआ करके, फिर वो जो लकड़बग्घे थे पूरा जो है उन्होंने वहीं जो बॉडी जलती हुई बच गई थी या छिटक के गिर गई थी, उनको कचर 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 खाने लगे। उनके हड्डी चबाने की आवाज़ मेरी रोए रोए को मैं कहता ये थी, क्योंकि लकड़बग्घों को सूंघने की बहुत शक्ति होती है। यदि उन्होंने हवा तो खैर उल्टी तरफ बह रही थी, हमने कहा कहीं यदि जो है लकड़बग्घों ने जो है क्या कहते मेरी खुशबू सूंघ ली तो तो इतने कम से कम दस बारह लकड़बग्घे थे उनके पास, तो मैं जिंदा नहीं, आज मुझे नोच नोच के खा जाएँगे। फिर क्या हुआ, लकड़बग्घे गाँव गाँव किया, पता नहीं कैसे उन्होंने जो है जिस अपनी जिस तरह से बोलते हैं, और वो भयानक रूप से भयानक गति से मेरी तरफ बढ़े। और जब बस मैंने सोचा आज तो मौत आ गई, मेरे चिथड़े यहाँ मिलेंगे, गुरुजी तो पता नहीं कहाँ पर हैं। तो उस समय रात्रि के तीन बज रहे थे। मैंने जो है क्या कहते हैं ना आसन छोड़ के उठा, सिर्फ गुरु की भक्ति और मेरी शक्ति, फुरो मंत्र सुर ईश्वरो वाचा, गुरु की भक्ति के ऊपर, गुरु की शक्ति के ऊपर मुझे वो था कि कुछ नहीं होगा मेरा। वो लकड़बग्घे फिर दौड़ पड़े एक कब्र के पास जो कि खुदा पड़ा था, शायद किसी जंगली जानवर ने खोद दिया हो। उसमें से एक बच्चे की लाश को निकाल के वो कचर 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 खाने लगे। ऐसा बीभत्स दृश्य जो है मैंने देखा। मैंने कहा उस बच्चे ने जो है शायद मरने के बाद भी उपकार किया, मुझको अपन मुझको उनके आक्रमण से बचा लिया, मरने से बचा लिया। फिर तो जो है वो हुआ। फिर जो भुनी हुई मछलियाँ जो बची थी उनको मैंने फिर भोग लगाया और प्रार्थना किया कि इस मंत्र में जो मैं कर रहा हूँ उसमें सिद्धि मुझे प्राप्त हो। फिर एक जिस पेड़ पर बैठा था वहाँ चारों तरफ रोशनी होने लगी। मुझको ऐसा लगा जो बहुत ही सुंदर कोई देवी स्वरूपा स्त्री सामने खड़ी है, मंद मंद मुस्कुरा रही है, और उन्होंने जो है हाथ उठा के मेरे आशीर्वाद दिया। उनके हाथ से एक लौ निकली और जो है मुझको छूते हुए उन लकड़बग्घों के पास पहुंच गई और सारे लकड़बग्घे चीख मार के पता नहीं क्यों दौड़ते हुए अंधेरे में गुम हो गए। जो शमशान के जो कब्र से जो प्रेतात्माएं सब निकली थी वो जो है क्या कहते हैं, वो भी चीख मार के भागने लगी सब। और उसी समय भयंकर रूप से आंधी चलने लगी और आंधी के थोड़ी ही देर बाद, तीन चार मिनट बाद भयंकर रूप से वर्षा होने लगी। तब तक मेरी पूजा समाप्त हो चुकी थी, दीपक बुझने को था। मैंने किसी तरह से उसको बचाया और आरती वगैरह की और उसके बाद जो है मैं करीब करीब भीग ही चुका था। तो मैं जो हूँ अपनी पोटली उठा के, जिसमें कुछ रोटियाँ शायद रखी थी जो मैं ले आया था, रुमाली रोटी वगैरह, कुछ सूखी हुई मछली थी, वो था, नमकीन था, वो ले आया। फिर मैं एक शेल्टर में बैठ गया जहाँ पानी नहीं पहुँचेगा और मैंने फिर से अर्पित किया, हे अतृप्त आत्माओं, हे शमशानाधिपति, अब मैं भोजन ग्रहण करने जा रहा हूँ, आपका प्रसाद है, आप चाहें तो उसको स्वीकार कर लीजिए और मुझको आशीर्वाद दीजिए। मैंने अपनी पूरी पूजा की और कृपा करके इस जो भयंकर बरसात हो रही है इसको बंद करिए, जिससे मैं निर्विघ्न रूप से घर जा सकूँ और सुबह मुझको अपना जो है अपनी ड्यूटी पर सुबह सुबह हमको जाना है साढ़े सात बजे तक, तो कृपया करके इसको बंद करिए। आश्चर्य, घोर आश्चर्य, मेरे कहने के मात्र से वो आंधी तूफान ख़त्म, वर्षा ख़त्म, और मैं जो हूँ तब तक मैं खाना खा चुका था जो बचा खुचा था। और फिर जो है मैं पैदल पैदल उबड़ खाबड़ रास्तों में, कच्चा रास्ता था, पानी भरा हुआ, किसी तरह से करता हुआ, डर भी लग रहा था कहीं सांप आप ना काट ले, करता हुआ मैं सीधे चौक आया। चौक आया, इस समय सुबह के पाँच बज रहे थे। चार बाग जाने के लिए वही हाथी सूंड वाला जो है टेंपो उस ज़माने में चलता था, तीन पहिए का, वो शायद चार बाग जाने के लिए तैयार था। तो जो है मैंने एक टेंपो किया वहाँ से और उसने हमको जो है उतार दिया वहीं पुल पे, पुल के पास उतार दिया। और मैं जो हूँ उस टेम टेंपो वाले को मैंने पैसे दिए और पैदल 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 मैं बाबूगंज में अपने निवास स्थान पर पहुँचा। मेरी माँ सारी रात जग के मेरी जो है प्रतीक्षा करती रहती थी। बेचारी बूढ़ी हो चुकी थी लेकिन मुझको बहुत प्यार करती थी। आज मैं माँ को याद कर करके मेरे आँख में आँसू आ जाते हैं कि हे माँ, आज मैं भी बूढ़ा हो गया हूँ। खैर इस समय तो सब ख्याल रख रहे हैं, पता नहीं मेरी धर्मपत्नी जो इतना इतना ख्याल रखती है, भगवान उसके पहले ही मुझे उठा लेना, क्योंकि उसके बाद लगता है कोई मेरा ख्याल नहीं रखेगा। बूढ़ा बुढ़े आदमी को कौन ख्याल रखता है।
तो मैंने माँ के चरण छुए और जाके स्नान ध्यान किया। उसके बाद थोड़ी देर मैंने एक नींद ले ली और उसके बाद सुबह का पूजा मैंने किया, जल्दी जल्दी निपटाया और उसके बाद मैं जो हूँ सीधे चल पड़ा बाबूगंज से चौक पैदल। टाइम से मैं पहुँच गया, मैंने डिपार्टमेंट खोला और मैं अपने लैब में पहुँचा। यह है मेरी ऐसी भयानक चुड़ैल की कहानी जिसको मैंने साक्षात देखा, उन भूत प्रेत आत्माओं का, तृप्त आत्माओं को देखा, उस सांड को देखा जो भयंकर रूप से आ रहे, और उस आदमखोर लकड़बग्घे या भेड़िया जो भी हो, मैं जानता नहीं था अंधेरे में कौन सी जाति के थे, उन पूरे झुंड को मैंने देखा, सियारों का हुआ सुना और कौवों का काँव काँव, उल्लू का बोलना, आंधी तूफान सब कुछ झेलते हुए मैं आज भी वो दिन याद करता हूँ। अभी मैंने कल ही जो है आर के आर हिस्ट्री को देखा था, मुझको अब पसंद आने लगा। वो भी शमशान घाट में पूरी रात रुक के उसने खीर बनाई, खीर बना के खाया। किस तरह से भयंकर अनुभव हो रहा था। मैं सबको धन्यवाद देता हूँ। भगवान उन लोगों को जरूर मनोकामना पूरी करना, बेचारे नौकरी करते नहीं, सारी रात जग जग के वीडियो बनाते हैं हम लोग के लिए। ऐसे लोग वो हैं, ओम भाई हैं, सागर तिवारी हैं और रियल वन भी हैं और एक्सप्लोर इंडिया जो कि कभी भूत प्रेत को मानते नहीं थे, वो भी अब भूत प्रेत हॉन्टेड वीडियो बनाने लगे। भगवान करे सबकी उन्नति हो, सबका आशीर्वाद रहे मेरे पर और मैं ऐसे ही आप लोगों को कहानी सुनाता रहूँ। प्लीज़ यदि स्टोरी पसंद आई horror story तो लाइक share कमेंट्स करिएगा और आशा करता हूँ कि जैसे आपने प्यार मुझे 2022 में दिया वैसे ही 2023 में दीजिएगा। नव वर्ष की फिर से शुभकामनाएं। और इसी के साथ शायद कल माघी पूर्णिमा है, शायद, जानता नहीं, ठीक से याद नहीं आ रहा, या आज ही होगा या कल होगा, उसको आप लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं और मेरे आशीर्वाद के साथ मैं वीडियो बंद कर रहा हूँ। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।